हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। पिछले पार्ट में हमने MPSET 2023 का जो Geography का पेपर है उसका फर्स्ट पार्ट किया था और सेकंड पार्ट में हम बचे हुए 50 सवाल है वो करेंगे। यह पेपर है वो MPSC द्वारा 27 अगस्त 2023 को आयोजित किया गया था। तो हमने 50 सवाल सॉल्व कर लिए थे, अगले 50 करते हैं। तो पहला सवाल है, हिमालय पर्वत को उत्तर से दक्षिण के क्रम में रखिए, नॉर्थ से साउथ है उस ऑर्डर में जमाना है। तो जो ट्रांस हिमालय का है काराकोरम, लद्दाख और जास्कर, और उसके बाद ग्रेट हिमालय आ जाता है, फिर पीर पंजाल, फिर शिवालिक। तो इस प्रकार से ये भी बेसिक सवाल है, एनसीईआरटी से पूछा गया है। आ, तो राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार राज्य भूकंप की दृष्टि से संवेदनशील है, इसके लिए कौन से कारक जिम्मेदार है? तो जो हिमालय है, जो हिमालय वाला रीजन है, इस यह जो अर्थक्वेक की दृष्टि से, भूकंप की दृष्टि से संवेदनशील है और इसका जो मुख्य कारण है वह है हिमालय ने अभी तक समस्थानिक साम्यावस्था प्राप्त नहीं की है। Himalaya have not yet attained isostatic equilibrium. अभी भी प्लेट्स का मूवमेंट जारी है और इस वजह से वहाँ पे भूकंप बहुत आते हैं, भले ही कश्मीर घाटी का भूकंप हो, भले ही नेपाल के काठमांडू घाटी का भूकंप हो, तो हिमालय में मतलब सालों साल भूकंप आते रहते हैं। तो राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है 103, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और बताइए कि यह प्रायद्वीपीय भारत के किस पठारी क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता है। तो कौन से प्लेटो एरिया का प्रतिनिधित्व करता है? पहले तीन स्टेटमेंट देखने और उसके आधार पे हमें पता लगाना है। पहला है ये अरावली श्रेणी से घिरा हुआ है। तो अरावली श्रेणी जो कि गुजरात के पालनपुर से लेके दिल्ली की रायसीना हिल्स तक फैली हुई है, राजस्थान से गुजरती हुई। इसके बाद में पूछा गया है इसको दो अपवाह प्रणालियां, एक अरब सागर की ओर, दूसरी बंगाल की खाड़ी की ओर। It has two drainage system, इसकी दो अपवाह प्रणालियां हैं। तो दो अपवाह प्रणालियां यानी कि कुछ नदियां हैं वो अरब सागर में गिरेगी, कुछ बंगाल की खाड़ी में गिरेगी, यानी कि अरावली के पूर्वी पूर्व की ओर इलाका है वो होगा। तो अरावली के पूर्व की ओर जो मालवा पठार है वो आता है। यह व्यापक लावा प्रवाह से बना हुआ है। अब जो मालवा का पठार है वो लावा से बना हुआ है और ये काली मिट्टी से ढका हुआ है, तो वहाँ पे मिट्टी पाई जाती है, वो ब्लैक सॉइल पाई जाती है। तो इस हिसाब से जो राइट आंसर होगा वो होगा मालवा प्लेटो, मालवा पठार। वो राइट आंसर हो गया हमारा मालवा का पठार। इसमें जो कुछ नदियां हैं जैसे कि माही नदी है, तो माही नदी कहाँ गिरेगी? अरब सागर में गिरेगी। और वहीं चंबल नदी है, तो चंबल नदी कहाँ गिरेगी? चंबल नदी गिरेगी बंगाल की खाड़ी में। तो दोनों अपवाह श्रेणियाँ, दोनों अपवाह प्रणालियाँ शामिल है। अगला सवाल है, भारतीय जल प्रणाली को जल प्रणाली को मोटे तौर पर समुद्र की ओर उन्मुखीकरण के आधार पर दो प्रमुख प्रणालियों में विभाजित किया गया है।
इनमें शामिल है? बंगाल की खाड़ी का अपवाह और अरब सागर का अपवाह। निम्नलिखित में से किस जलवा जल विभाजित द्वारा एक दूसरे से अलग होते हैं? ये भी एनसीईआरटी में जो ग्रेट वाटर डिवाइड की बात करते हैं तो ग्रेट वाटर डिवाइड जैसे नीचे की ओर तो अरावली हो गई, अरावली के बाद में एक तीखा मोड़ आता है विंध्याचल, और जो ये नर्मदा और ताप्ती नदियां हैं जो अरब सागर में गिरती है, तो इस वजह से तीखा मोड़ बनाते हुए वापस पश्चिमी घाट होते हुए नीचे की ओर जाती है। और ऊपर जो मानसरोवर झील है वहाँ से शुरू होती हुई नीचे जो अम्बाला हाईलैंड है वहाँ से गुजरता हुआ अरावली तक जाता है वाटर डिवाइड। तो जो अम्बाला हाईलैंड है वो सतलज और यमुना को डिवाइड करता है। अम्बाला हाईलैंड के जो पश्चिमी साइड है वो सतलज नदी वो जाती है अरब सागर में, और यमुना नदी है वो आगे जाके गंगा में मिल जाती है, वो अम्बाला हाईलैंड के पूर्वी साइड है। तो राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है, जन्म के समय अनुपात किस प्रकार का लिंगानुपात है? तो लिंगानुपात तीन तरह का होता है, जो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी। जब कोई भी बच्चा कंसीव करता है यानी गर्भ धारण करता है तो वो होता है प्राइमरी सेक्स रेशियो, और जब बच्चा जन्म लेता है तब वो होता है सेकेंडरी सेक्स रेशियो, और जब बड़े होने पे जो सेक्स रेशियो होता है वो होता है टर्सरी सेक्स रेशियो। तो जैसे सेकेंडरी जो सेक्स रेशियो है वो जीरो से छः साल के बच्चों का जो सेक्स रेशियो आता है वो एक तरह से सेकेंडरी सेक्स रेशियो हो गया। तो राइट आंसर हो गया सेकेंडरी। अब जैसे कि बच्चा कंसीव करता है तो कुछ लोग क्या करते हैं, फीटिसाइड करते हैं, फीटस का जो है एक तरह से हत्या कर देते हैं, और कुछ क्या करते हैं इन्फेंटिसाइड, बच्चा जन्म लेता है उसकी हत्या कर देते हैं। इस वजह से जो सेक्स रेशियो है वो कम हो जाता है। इसके लिए जो डिकॉय ऑपरेशन है वो चलाया जाता है, जिसमें जो ऐसे लोग हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है, और ये सोनोग्राफी जो सेंटर है उन पे काफ़ी कंट्रोल रहता है सरकार का, और इसके लिए I C N D I S I C N D T T जो एक्ट है वो लागू किया गया है। अगला सवाल है 106, निम्नलिखित में से कौन सा मानसून के संबंध में सूखे का संकेत है? तो सूखा है, अगर सूखे की डेफिनेशन देखें तो सूखा होता है जो सामान्य वर्षा होती है उससे 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है, यानी 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है सामान्य से, तो वो कहलाता है सूखा। तो पहला स्टेटमेंट करा है सूखा तब होता है जब वर्षा सामान्य से 90% से कम होती है। अब सामान्य से 90% हो गई थी तो भयंकर सूखा वाला हो गया, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और दूसरा स्टेटमेंट देखें, किसी दिए गए क्षेत्र के लिए मानसून के आगमन की सामान्य तिथि से तीन सप्ताह की अधिकतम देरी। अब अधिकतम पूछ रहा है पर न्यूनतम कुछ लिखा नहीं है, तो ये बिल्कुल वैसा वेरिएबिलिटी से भी सूखा होता है, पर अधिकतम लिख दिया तो तीन सप्ताह एक, एक सप्ताह एक, दो सप्ताह, हमें क्या मालूम।
और तीसरे स्टेट में मानसून की शुरुआत के बाद अधिकतम, यहाँ पे भी अधिकतम वर्ड यूज कर लिया। और जब जुलाई के अंतिम सप्ताह से मानसून की उत्तर पश्चिमी भारत में वापसी होती है, monsoon withdraw from north west India by last week of July, ये भी कोई स्टेटमेंट सिग्निफिकेंट नहीं है। तो हमारा राइट आंसर हो गया ए, नब्बे परसेंट में तो भयंकर सूखा होगा। कंफ्यूज करने की थोड़ी सी कोशिश की गई है, पर जो आर सी तिवारी की भारत भूगोल में आप देखोगे पर्यावरणीय आपदाएँ वगैरह, तो उसमें आपको ये सूखा, आप सूखा, अकाल, बाढ़, ये सारे मिल जाएंगे। तो राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है, उत्तर भारत के विशाल मैदानों से किस क्षेत्र में निम्नलिखित विशेषताएं हैं? तो उत्तर भारत के विशाल मैदानों में हमें बाबर मिलता है, बांगर मिलता है, तराई रीजन भी मिलता है, खादर मिलता है। तो पहले तीन स्टेटमेंट देखना है, ये बजरी और कंकड़ जैसे मोटे पदार्थों से बना है, तो कोरस मटेरियल है। और दूसरा है, कुछ नदियां और धाराएं अदृश्य हो जाती है और लुप्त हो जाती है। तो लुप्त होने वाला जो रीजन होता है वो होता है भाबर। भाबर में बड़े बड़े ऐसे पत्थर होते हैं, कंकड़ होते हैं, उनके नीचे क्या है, जो उसमें वॉइड होता है, जो आ, जो जगह होती है उनमें क्या है, नदियाँ नीचे की ओर विलुप्त हो जाती है और फिर आगे जाके वापस नदियाँ निकलती है फैले हुए रीजन में, वहाँ पे तराई रीजन होता है जो मच्छरों वाला इलाका हो जाता है एक तरह से। पहले फॉरेस्ट थे और फिर माइग्रेंट आए, जब 1947 का पार्टी सेपरेशन हुआ, विभाजन हुआ, तो माइग्रेंट हुए वो ज़्यादातर वहाँ बस गए और आज वहाँ तराई रीजन में बहुत सारी कृषि की जाती है। अगला सवाल, अगला जो स्टेटमेंट है वो नदियों का वेग अचानक कम हो जाता है, या नदियों का वेग कम हो जाता है क्योंकि नदी थोड़ी सी फैल जाती है, उसमें नीचे की ओर जाती है तो वेग कम हो जाता है, फिर आगे जाके बहुत चौड़े रीजन में निकलती है और फिर जाके सरिता वापस एक हो जाती है। तो राइट आंसर हो गया भाबर। अगला सवाल है, ये भी एक तरह से बेसिक एनसीईआरटी से सवाल था जो बाबर वाला है। एक हज़ार एम एम आइसो हाइट यानी कि सौ सेंटीमीटर वर्षा रेखा भारत के उन दो क्षेत्रों के बीच की सीमाएं जो मोटे तौर पर देश को दो बराबर भागों में बांटती है। तो एक हज़ार एम एम आइसो हाइट है वो डिवाइड करेगी सौ सेंटीमीटर वर्षा रेखा वो करेगी गेहूं और चावल उत्पादक क्षेत्रों को। सौ सेंटीमीटर से ज़्यादा वाला जो इलाका है वहाँ पे चावल का उत्पादन होगा, सौ सेंटीमीटर से कम वाला इलाका है वहाँ पे गेहूं का उत्पादन होगा। अगर आर्द्र सदाबहार वन की बात करें तो वहाँ उनको चाहिए होती है 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा, तो ये वाला हो नहीं सकता। और मेरिडियन का क्या लेना देना, समय से कोई वर्षा, समय की जो लाइन है उनसे कोई वर्षा का लेना देना नहीं है। चिकनी मिट्टी के क्षेत्र और रेतीली मिट्टी के, चिकनी के बाद अचानक एकदम से रेतीली, ऐसा ट्रांजिशन नहीं होता है। रेतीली के बाद थोड़ी थोड़ी सी जो बांगड़ वाली रीजन वाली मिट्टी आएगी, चिकनी मिट्टी तो डेल्टाई रीजन में पाई जाती है, तो ये भी बहुत दूर दूर हो गए, तो राइट आंसर हो गया ए।
अगला सवाल है, भारत की खनिज संपदा चट्टानों के भूवैज्ञानिक गठन से जुड़ी है। तो जो मिनरल वेल्थ है वो किससे जुड़ी हुई है? जियोलॉजिकल फॉर्मेशन से। जो पुराने समय में कोई भी जियोलॉजिकल फॉर्मेशन है उससे जुड़ी हुई है। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र खनिजों से रहित है? तो खनिजों से सही रहित जो जियोलॉजिकल फॉर्मेशन की बात करें तो सबसे जो नवीन है इनमें देखेंगे तो ये नॉर्दर्न प्लेन है, ये बहुत रिसेंटली बना है। इसमें सारी की सारी बालू मिट्टी है और मिट्टी में कोई खनिज नहीं होता है। कच्छ का बेसिन है, वहाँ पे भी खनिज है। कच्छ के बेसिन में आप नीचे देखोगे तो बहुत सारा ऑयल वगैरह है वो कच्छ बेसिन के नीचे छुपा हुआ है। सिंधु इंडस सांगपो वाला रीजन है, वहाँ पे भी खमी खनिज है बहुत सारे नीचे। प्रायद्वीपीय पठार है, ये तो पूरा का पूरा जो प्रायद्वीपीय पठार है ये खनिजों का भंडार कहलाता है। तो राइट आंसर हो गया उत्तरी मैदान, इसमें कोई खनिज नहीं मिलते। ये भी एक तरह से कॉमन क्वेश्चन था। भारत में कोयले के भंडार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो कोयला जो भारत में पाया जाता है, एक तो गोंडवाना, जो गोंडवाना प्रकार का कोयला पाया जाता है। तो गोंडवाना जो कोयला पाया जाता है वो कोयला है, उसका निर्माण है पर्मियन पीरियड में हुआ था, जो परमोकार्बोनिफेरस काल भी कहते हैं इसको जॉइंट रूप से। तो उसमें जो कोयला बना था वो बिटुमेनी प्रकार का बना था, और टर्सरी टाइम में जो कोयला बना था वो बना था लिग्नाइट प्रकार का। तो ये दो तरह के पाए जाते हैं, ज़्यादातर गोंडवाना के भंडार है 97 परसेंट, तीन परसेंट ये इसके लिग्नाइट के भंडार है। राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है, क्रस्ट और मेंटल का सबसे ऊपरी ठोस सतह। तो जो ठोस जो ऊपर वाला हिस्सा है उस ठोस हिस्से को कहते हैं लिथोस्फीयर। उसमें क्रस्ट पूरी शामिल होती है और मेंटल का हल्की सी पतली सी ऊपर वाली लेयर होती है वो शामिल होती है। उसके बाद में एस्थेनोस्फीयर जो दुर्बलता मंडल है वो आ जाता है। क्रायोस्फीयर है वो हिम मंडल को कहा जाता है, जो बर्फ़ होती है उनको बर्फ़ वाला क्षेत्र है उसको कहा जाता है। और मोर डिसकंटिन्यूटी तो डिसकंटिन्यूटी होती है जो कि क्रस्ट और मेंटल के बीच में होती है। अगला सवाल है एक सौ बारहवां, इसमें पूछा गया है पृथ्वी की भूपर्पटी को निहित पदार्थों का भारानुसार अवरोही क्रम बताइए। तो जो एलिमेंट है, अब जो ये ये भी एनसीईआरटी से सवाल है, पहले एलिमेंट वाला पार्ट था, अब शायद नए वाले सिलेबस में शायद हटा दिया है। बहुत सारा सिलेबस कम किया जा रहा है कि भाई ये बहुत लोड वाला काम है, पर एनसीईआरटी में जो जो पहले वाले जो पार्ट थे वो काफ़ी अच्छे थे। अभी वाले में कोई जल चक्र के डेटा है वो भी हटा रहे हैं, वायुमंडल का कंपोजिशन की टेबल है वो भी हटा रहे हैं। बहुत सारे अब जो काम की चीज़ें हैं जो बेसिक पढ़ाई जानी चाहिए, सवाल भले ही मत दो पर बहुत सारे बेसिक चीज़ें वो हटा रहे हैं। तो एकदम जो किताब को सरल करने के नाम पे बहुत सारी जो काम की चीज़ें वो हटाई जा रही है। तो ऑक्सीजन है वो सबसे ज़्यादा है क्रस्ट में, फिर सिलिकॉन है, फिर एल्यूमिनियम है, तो पूरी एक टेबल दे रखी है। अगर पुरानी थोड़ी सी एनसीईआरटी किताब है, नए वाली में मैंने देखी नहीं, पर ये हटा दिया है पार्ट नए वाले सिलेबस से।
अगला सवाल है, वैगनर द्वारा दिए गए महाद्वीपीय प्रवाह में इनमें से किसने समर्थन किया? अब बात करें तो ये जो तीन विद्वान हैं, वाइली, रेमो और विंडले, ये बिल्कुल वैसे ही कोई कहीं मिल नहीं रहे हैं। और रही बात टेलर की, तो टेलर ने 1908 में दिया था और 1910 में पब्लिश किया था कॉन्टिनेंटल जो ड्रिफ्ट था उनका। और कॉन्टिनेंटल जो ड्रिफ्ट वैगनर ने दिया था वो 1912 में दिया था और 1915 में पब्लिश किया था जर्मन में। और इन दोनों को कंबाइंड रूप से जो वैगनर टेलर हाइपोथेसिस भी कहते हैं। तो इस बात से जो टेलर थे वो इस बात से खफा थे कि भाई ये दोनों को साथ में नाम क्यों लिखा कि मेरा, मैंने पहले दिया है कि भाई मेरा लिखना चाहिए। तो उस बात का समर्थन तो था ही, क्योंकि महाद्वीपीय प्रवाह की बात तो वो कर ही रहे हैं, उन्होंने कहा कि भाई हम मैंने दिया है ये तो, पर आ, जो नाम दिया गया हाइपोथेसिस के मेरा दिया जाना चाहिए। पर क्या वेगनर ने बहुत ज़्यादा प्रूफ के साथ दिया था, लंबे समय तक दिया था, 20 साल तक इस महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत पे वो प्रस्तुत करते रहे अपने एविडेंस, और अंततः जो अपने खोज अभियान थे इसी खोज में उन्होंने अपनी मतलब ग्रीनलैंड में अपनी जान भी गंवा दी थी। तो ये टेलर हो गया, दोनों महाद्वीपीय प्रवाह की बात करते हैं वेगनर और टेलर। अब कुछ लोगों को लगेगा भाई 1908 में दिया तो वो बाद में ऐसे समर्थन की बात कैसे, पर ये वाइली, रेमो और विंडले कहीं मिल नहीं रहे, तो शायद ये टेलर ही होगा लगभग लगभग। अगला सवाल है लहर निक्षेप, ये भी जियोलॉजी से पूछा गया है। तो अब देखो जियोमॉर्फोलॉजी हम पढ़ते हैं तो जब डिटेल में जाते हैं तो ये देखो जियोलॉजिकल फॉर्मेशन पूछ रहे हैं, कोई ये जो लहर वाला है, फिर बीच में कोयले वाले पूछे थे, जो रॉक्स की सीक्वेंस होती है। तो पेपर थोड़ा सा जब आप नेट वाला या असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम देते हो तो इसमें कोई सिलेबस इतना निश्चित नहीं होता है। जियोमॉर्फोलॉजी लिख दिया तो जो सिलेबस के पॉइंट लिखे हैं वो तो है ही, साथ ही कुछ आइसोस्टेसी हो गए, जियोलॉजिकल फॉर्मेशन हो गए, जियोलॉजिकल टाइम स्केल हो गए, नॉर्मल लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, सारे ये सारी चीज़ें बहुत ही मतलब कॉमनली आपके बेसिक Geography तो अपने आप में शामिल है। आपको सिलेबस पूरा करना है, साथ ही जो जो सवाल आ रहे हैं पिछले सालों में तो वो भी आपको करने। अब कुछ लोग कहेंगे भाई तो सिलेबस में नहीं है, नहीं ऐसा नहीं होता है, ये एक बड़े लेवल का एग्जाम है, असिस्टेंट प्रोफेसर बनने जा रहे हो तो इसमें कॉमन चीज़ें अपने आप ही शामिल, जियोमॉर्फोलॉजी लिखने से उसके फंडामेंटल्स अपने आप में इसमें शामिल हो जाते हैं। तो जो लहर फॉर्मेशन होता है, जब ज्वालामुखी का उद्गार होता है तो ज्वालामुखी एक तरह से जो कोई नदी घाटियों वगैरह में ऐसे उसका लावा चला जाता है तो वो लावा से लहर निक्षेप है वो बन जाते हैं, पानी में जाने से लहर निक्षेप बन जाते हैं। तो राइट आंसर हो गया ज्वालामुखी से लहर निक्षेप बन, उनका उद्भव होता है। अगला है नजका प्लेट। तो नजका प्लेट फंसा हुआ है, नजका प्लेट फंसी हुई है साउथ अमेरिकन प्लेट और ईस्ट में, और पैसिफिक प्लेट है वेस्ट में। बाकी अफ्रीकन प्लेट से इसका कोई लेना देना नहीं, और कैरिबियन प्लेट और नॉर्थ अमेरिकन प्लेट इससे भी कोई लेना देना नहीं है। तो राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल है when crustal rock is compressed into smaller horizontal space.
जब भूपर्पटी चट्टान लघु क्षैतिज स्थान में संकुचित होती है, कंप्रेस होती है, पहली चीज़ तो कंप्रेस हो रही है, कंप्रेस हो रही है मतलब नॉर्मल फॉल्ट नहीं हुआ। नॉर्मल फॉल्ट में क्या होता है, दूर जाती है। रिवर्स फॉल्ट में चट्टानें पास आती है, कंप्रेस होती है। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि नॉर्मल फॉल्ट नहीं है, ये रिवर्स फॉल्ट की बात है। अब थ्रस्ट फॉल्ट भी एक तरह का रिवर्स फॉल्ट का टाइप होता है, हॉर्स्ट तो होना नहीं है। अब बात करते हैं आगे कि थ्रस्ट है कि रिवर्स है। Shortening of the crust is achieved by one block riding over the other along a steep fault. अब बात कर रहा है स्टीप फॉल्ट की, तो ज़्यादा स्टीपर होता है वो होता है रिवर्स फॉल्ट, और थ्रस्ट फॉल्ट होता है इसमें स्टीपनेस होती है कम होती है। तो इस हिसाब से राइट आंसर हो गया वो हो गया रिवर्स फॉल्ट। दोनों का एंगल देखोगे तो स्टीपर कौन सा होगा, ज़्यादा खड़ा डाल किसका होगा, वो होगा रिवर्स फॉल्ट का। तो राइट आंसर हो गया सी। ये भी फॉल्ट और फॉल्ट वाले जो कॉमन एलिमेंट है उससे पूछा गया। अगला सवाल है भौतिक अपक्षय को यह भी कहते हैं, तो फिजिकल वेदरिंग, फिजिकल वेदरिंग को मैकेनिकल वेदरिंग के नाम से भी जाना जाता है। तो तीन तरह की वेदरिंग होती है, फिजिकल वेदरिंग या मैकेनिकल वेदरिंग, केमिकल वेदरिंग और बायोलॉजिकल वेदरिंग। हाइड्रोलाइसिस है वो केमिकल वेदरिंग का ही हिस्सा है, तो राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है W M Davis called most prominent not yet eroded elements as. W M Davis ने अति विशेष अपर्दित अवशेष को क्या है, मोनेडनॉक्स का है। थोड़ा सा ये मोनेड्रॉक्स हो गया है, पर जो राइट आंसर होता है वो मोनेडनॉक्स होता है। दो जो प्लेन होता है उसको तो बोलते हैं पेनी प्लेन, और उस प्लेन में कुछ पहाड़ियाँ, छोटी छोटी पहाड़ियाँ जो अपर्दित नहीं है और बच जाती है, रिमेंट होती है, उनको कहा जाता है, अवशेष होती है, उनको कहा जाता है मोनेडनॉक्स। राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल है एक अंतर्वेदी प्रकार की चट्टान बैथोलिथ है, तो इंट्रूसिव फॉर्म की है, तो जो, जो ज्वालामुखी की जो अंतर्वेदी चट्टानें पड़ते हैं उसमें दो तरह की चट्टानें होती है, एक होती है कॉनकॉर्डेंट, एक होती है डिस्कॉर्डेंट। कॉनकॉर्डेंट जियोलॉजिकल जो स्ट्रक्चर है उसको फॉलो करती है, यानी कि जो लेयर्स है उन लेयरों के बीच में जैसे कोई सिल है, सीट है, ये सारी की सारी जो लेयर्स के अकॉर्डिंग चलती है उनको बोलते हैं कॉनकॉर्डेंट। और इन लेयर को फॉलो नहीं करती है, उसके बीच में घुस जाती है, उसको बोलते हैं डिस्कॉर्डेंट। ये भी जियोलॉजी का जो कॉमन जियोलॉजी है उसका सवाल है, जियोमॉर्फोलॉजी में रख सकते हैं इसको। तो डिस्कॉर्डेंट में जैसे कोई डाइक है या फिर बैथोलिथ है, तो बैथोलिथ हो गई, वो हो गई डिस्कॉर्डेंट। ये जियोलॉजी का सवाल है। आ, अगला सवाल है 120वां, ये भी एक तरह से जियोलॉजी का सवाल है। कोई जियोमॉर्फोलॉजी का एक्सपर्ट था, उसको काफ़ी जियोलॉजी पसंद थी, तो काफ़ी सारे जियोलॉजी के सवाल दे दिए। और जियोलॉजी के सवाल आमतौर पे एक सामान्य जो Geography का स्टूडेंट होता है उसको आते ही नहीं है, तो इस वजह से ये थोड़ा सा मॉडरेट से थोड़ा सा इसका लेवल अप चला गया, इसमें तुक्के लगाए होंगे बहुत सारे स्टूडेंट ने। तो एक अटल चट्टान प्रदेश को आयु, प्रकार और संरचना के संदर्भ में भूगर्भता कहते हैं। तो जियोलॉजिस्ट रेफर करते हैं एक कंसिस्टेंट रॉक को, जो एज, टाइप और स्ट्रक्चर के हिसाब से। तो कंसिस्टेंट मतलब वहीं की वहीं बनी हुई है। तो ग्राबेन तो घाटी हो गई, प्रिएटिक इरप्शन एक तरह से वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, सस्पेक्ट टेराने ये तो क्वेश्चनेबल है, टेराने तो है पर ये क्वेश्चनेबल है, है कि नहीं है पता नहीं। टेराने वो वैसी वैसी कंसिस्टेंट है, वहीं की वहीं बनी हुई है कई सालों से, तो ये राइट आंसर हो गया, वो कई सालों से अटल है, वहीं की वहीं है, तो राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस शुष्क हवा के आयतन में निम्नलिखित प्रतिशत में होती है? तो ये देखो वायुमंडल का जो कंपोजिशन है वो ड्राई एयर से ही निकालते हैं, हम जल वाष्प को कंसिडर करते ही नहीं। जल वाष्प है वो 0.01 से लेके 4.18 या 4.16 तक होती है, लगभग 4% तक होती है, जीरो से लेके, जीरो नहीं होती, 0.01 से लेके होती है, तो उसको कंसिडर नहीं करते, ड्राई एयर का ही कंपोजिशन निकालते हैं। तो उसमें जनरली क्या है, बहुत सरल पेपर आते हैं तब ऑक्सीजन पूछ लेते हैं, नाइट्रोजन पूछ लेते हैं, आर्गन पूछ लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड पूछ लेते हैं। अब ये पूछा है, अब इसमें कंफ्यूजन कहाँ होगा, जीरो पॉइंट तिरानवे आर्गन और ऑक्सीजन ज़्यादा है, वह ट्वेंटी वन परसेंट लगभग बीस पॉइंट तिरानवे पर, तो नियॉन और हीलियम में कंफ्यूजन होगा, तो नियॉन थोड़ी सी ज़्यादा है और हीलियम कम है। तो बहुत सारी जो छोटी छोटी गैसें हैं उनके परसेंटेज भी आजकल एनटी वाले पेपर एक करवाया था, उसमें बहुत सारी गैसों का, छोटी वाली गैसों का ही पूछा हुआ था, तो ये भी रिपीट सवाल है, तो राइट आंसर हो गया सी। आपको टेबल याद करके जानी है, भले सी साल्ट की हो, ओशियन साल्ट की हो, भले ये कंपोजिशन हो, बहुत सारी फैक्चुअल सवाल है वो भी पूछे जाते हैं। अगला सवाल है, identified global pattern of surface winds from equator to poles. विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर धरातलीय पवनें, उनका आदर्श प्रतिरूप क्या है? पहले डोलड्रम वाला प्रशांत मंडल है, प्रशांत क्षेत्र है, फिर ट्रेड विंड से सनमार्गी पवनें, और फिर आती है पछुआ पवनें वेस्टर्ली, और फिर आती है पूर्वाई ईस्टर्ली यानी कि पोलर ईस्टर्ली। तो ये हो गया कहाँ से, इक्वेटर से लेके पोल तक, विषुवत रेखा से लेके ध्रुव तक का पैटर्न हो गया, राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है कॉपेन का सी एफ ए। तो सी एफ ए देखें तो अगर ऑप्शन की ओर देखें तो मध्य अक्षांशीय मरुस्थलीय जलवायु, मरुस्थलीय दो जलवायु उसके लिए तो बी टर्म यूज होगी, और स्टेपी जलवायु है, स्टेपी भी एस होती है, स्टेपी जलवायु के लिए सिंबल होता है बी एस, तो बी डब्ल्यू होता है डेजर्ट के लिए। तो ये तीन ऑप्शन तो उड़ ही गए, बचा ही एक ही, आर्द्र उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु जिसको बोलते हैं C F A. A F है वो रेन राउंड द ईयर के लिए यूज होता है, और ए जो इक्वेटोरियल रीजन होंगे फिर दूर जाएंगे सी, फिर डी, फिर ध्रुवों पे जाएंगे तो हो जाएगा ई।
अगला सवाल है एक सौ चौबीसवां। एक सौ चौबीसवें में पूछा गया है the dating and study of annual rings in trees is called. जो वृक्ष होता है, वृक्ष में हर एक साल की एक रिंग बनती है, एक वलय बनता है और उस वलय से हम उस वृक्ष की आयु ज्ञात कर सकते हैं। तो कैसे एक ड्रिलर आता है, उस ड्रिलर से उस तने में डालो तो कितनी रिंग है वो हमें पता चल जाता है, उसका एक सैंपल निकल जाता है। तो उससे हम वृक्षों की आयु निकालते हैं। तो इस ब्रांच को बोला जाता है डेंड्रोक्रोनोलॉजी, जो यूज की जाती है। ये फॉरेस्ट विभाग वगैरह है वो भी ज़्यादातर इसको यूज करते हैं। अगला सवाल है वो है निम्नलिखित में से कौन सी वायु राशि उस महाद्वीपीय ध्रुवीय वायु राशि को दर्शाती है जो नीचे से गर्मी प्राप्त करती है और ऊपर की ओर अस्थिर हो जाती है। अब जो ये एयर मास का सवाल आया क्लाइमेटोलॉजी का, तो एयर मास यानी वायु राशि का सवाल है। तो वायु राशि पहले तो बात है महाद्वीपीय, महाद्वीपीय के लिए सिंबल होता है सी, सी छोटा यूज करते हैं। ये थोड़े से जो इन्होंने सिंबल यूज किए हैं ये मतलब थोड़े से गलत मतलब यूज किए हैं कि जो सारे के सारे कैपिटल लिख दिए, सारे के सारे कैपिटल नहीं होते। सी हो गया कॉन्टिनेंटल, फिर पोलर है ध्रुवीय है तो हो गया पी, फिर अनस्टेबल है तो हो गया यू, तो यू वाले कितने बचे, यू भी छोटा होता है, पी बड़ा होगा पोलर और यू छोटा होगा, यू वाले बचे दो, बी और डी। अब लिखा है नीचे से गर्मी प्राप्त करती, अब कोई भी चीज़ गर्मी प्राप्त करेगी मतलब उससे गर्म कौन है, धरातल, तभी गर्मी प्राप्त कर रही है। कोई भी चीज़ ठंडी है तो वही गर्मी प्राप्त करती है। अब दूध ठंडा है, नीचे से आग दे रहे हैं तो गर्मी कौन प्राप्त कर रहा है, दूध। तो जो सिंबल होता है के और डब्लू, के यूज होता है colder than land, W use होता है वार्मर देन लैंड। तो ठंडा होगा तभी गर्मी प्राप्त करेगा, तो इसके लिए जो राइट आंसर हो गया वो हो गया सी पी के यू, यानी कि कोल्डर देन लैंड है, तो राइट आंसर हो गया बी। अगला सवाल है आयन मंडल में दिन तथा रात दोनों में उपस्थित रहने वाली लेयर। तो दोनों में उपस्थित रहने वाली लेयर है जो डी परत होती है वो दिन में होती है रात में गायब, ई परत होती है दिन में होती है रात में गायब, एफ परत होती है वो दिन में भी होती है रात में भी होती है। एफ परत को दो भागों में बांटा जाता है, F one F two. F one रात में गायब हो जाती है पर एफ टू तो रहती है, कुल मिला के एफ लेयर तो रहती है। एम लेयर एक तरह से डमी डाल दिया है, तो राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है हरिकेन विषुवत वृत्त से पाँच डिग्री के क्षेत्र में निर्मित नहीं होते, इसका क्या कारण है? तो वहाँ पे क्या कोरियोलिस फोर्स वीक होता है तो वो मतलब घूमेगी ही नहीं, जो चक्र है वो बनेगा ही नहीं, साइक्लोन है वो बनेगा ही नहीं, तो हरिकेन उत्पन्न होंगे ही नहीं। तो राइट आंसर हो गया ए, विक्षेपक बल बहुत कमज़ोर होता है। अगला सवाल है उपसौर की स्थिति में पृथ्वी तथा सूर्य के बीच में लगभग दूरी है। ये ओशिनोग्राफी के जब हम ज्वार पढ़ते हैं तो ज्वार में पृथ्वी और सूर्य की दूरी, पृथ्वी और चंद्रमा की दूरी, ये हमें याद करनी होती है। तो पृथ्वी और सूर्य की जो दूरी है उपसौर में, उपसौर में जो दूरी होती है पेरीहेलियन, यानी कि जब पास होता है सूर्य और पृथ्वी दोनों तो वो होता है 147, और जब दूर जाते हैं तब होता है 152 मिलियन किलोमीटर होती है। तो राइट आंसर हो गया 147 मिलियन किलोमीटर। अगला सवाल है, ये भी रिपीटेड सवाल है, एनटीए द्वारा जो सवाल मैं करवा रहा था उसमें एक में पूछा गया है, आप देखोगे तो एक पेपर में ये आया हुआ है। तो out of the total energy emitted by the sun, जो सूर्य से उत्सर्जित होने वाली कुल ऊर्जा का लगभग कितने प्रतिशत भाग है वो दृश्य प्रकाश होता है। तो सूर्य से जो हमें प्राप्त प्रकाश होता है वो तीन भागों में होता है, यूवी मिलता है, विजिबल मिलता है और इंफ्रारेड मिलता है। तो विजिबल है वो 43% मिलता है, 55% है, 55% है वो मिलता है इंफ्रारेड, और 2% है वो मिलता है, ये लगभग लगभग आंकड़े हैं, और 2% मिलता है वो मिलता है यूवी। तो राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है, तापमान का मापन करने वाली निरपेक्ष मापनी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जियोग्राफिकल टेक्निक्स जो हम पढ़ते हैं, तो जियोग्राफिकल टेक्निक्स में स्केल पढ़ते हैं, स्केल पढ़ते हैं तो स्केल होती है, नॉमिनल होती है, ऑर्डिनल होती है, इंटरवल होती है, रेशियो स्केल होती है। तो रेशियो स्केल होती है वो एब्सोल्यूट स्केल होती है, वहाँ पे एब्सोल्यूट जीरो होता है। केल्विन जो टेम्परेचर है उसमें जीरो केल्विन से नीचे कोई वैल्यू एग्जिस्ट नहीं कर सकती, जीरो इज एब्सोल्यूट जीरो, तो वो होगा केल्विन स्केल। सेल्सियस में देखो माइनस में तापमान होता है, केल्विन में कभी भी माइनस में नहीं होता है। जीरो केल्विन है, वन केल्विन, टू केल्विन, तो इस तरह के फ़ारेनहाइट सेल्सियस है। और ब्यूफोर्ट है वो तो विंड को मापने की स्केल है, तो जो विंड स्पीड को मापने की स्केल है। तो हमारा राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल है एक सौ इकतीसवां, एक सौ इकतीसवें में पूछा गया है which of the following factors influences the salinity of the ocean. तो कौन सा कारक है वो समुद्री लवणता को प्रभावित करता है। तो इन चार कारकों को देखें तो नदी है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है, नदी से आने वाला फ्रेश वाटर है, इस वजह से देखो जो बंगाल की खाड़ी में जो डेल्टा है ब्रह्मपुत्र और गंगा का, उस वजह से वहाँ की जो सलाइनिटी है वो कम है क्योंकि फ्रेश वाटर आ रहा है। तो राइट आंसर हो गया सी। अगला सवाल है विश्व का सबसे खारा समुद्र कौन सा है। तो खारे समुद्र की बात करें तो जो तीन सी दे रखे हैं, मतलब एक डेड सी दे रखा है, एक टर्की की लेक वॉन दे रखी है और एक साल्ट लेक दे रखी है। तो ये तीनों के जो परसेंटेज है हमें याद करने होते हैं, एंड सबसे ज़्यादा ये तीन ही है। तो जो मृत सागर है, जो डेड सी है, वो सबसे ज़्यादा क्या है, खारा होता है। ये इतना खारा होता है कि अपनी बॉडी भी इसके अंदर डूबेगी नहीं, हम इसमें कूदेंगे ना तो भी तैरते रहेंगे, भले उसमें अखबार पढ़ो, भले ही आप, बहुत सारे लोग हैं वो मतलब इसमें जाते हैं तो डूब नहीं पाते, इतना घनत्व इसका ज़्यादा है, बॉडी का घनत्व कम है, और कम घनत्व वाली चीज़ें क्या होती है ऊपर रहती है। जैसे चिमनी में तेल भरते हैं, पानी और तेल भरते हैं, पानी नीचे रहता है, तेल ऊपर रहता है, क्योंकि घनत्व उसका कम होता है।
अगला सवाल है एक सौ तैंतीसवां, डार्विन का धसाव सिद्धांत यानी कि सब्सिडेंस थ्योरी है वो किसके लिए? तो कोरल रीफ की जो थ्योरियाँ हैं वो हमें सारी याद करनी होती है, तो उसमें से ये कॉमन सा सवाल पूछ लिया है, कोरल रीफ की सब्सिडेंस थ्योरी है। अगला सवाल है, उपसतह गर्म जलधारा अल नीनो किस तट के किनारे बहती है? ये भी रिपीटेड सवाल है, पिछले वाला भी रिपीटेड सवाल है। तो अल नीनो, अब देखो नॉर्मल जो पेरू की ठंडी जलधारा बहती है वहाँ पे अगर बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाए तो वो हो गया कंडीशन ला नीना, और बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए तो हो गया अल नीना। तो राइट आंसर हो गया सी, पेरू। अगला है, अगला सवाल में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी ठंडी जलधारा है? तो अगलवास, ब्राजील, गल्फ स्ट्रीम, ये तीनों के तीनों गर्म है, कनारी है ठंडी। जो अफ्रीका का जो उत्तरी अफ्रीका है उसके जो साइड में बहती है वो आप देखोगे तो आपको उत्तरी अटलांटिक सागर में जो बहती है दिख जाएगी। ज्वार भाटा के उत्पत्ति का कारण क्या है? तो ज्वार भाटा की उत्पत्ति है सूर्य और चंद्रमा का जो आकर्षण बल है उसकी वजह से ज्वार भाटा आता है। अगला सवाल है, सुनामी एक समुद्री लहर है। तो सुनामी समुद्री लहर है और इसका कारण होता है समुद्र के अंदर भूकंप आना। तो राइट आंसर हो गया समुद्र के नीचे भूकंप, अंडर सी अर्थक्वेक्स। अगला सवाल है, महासागरों में थर्मोक्लाइन परत की मुख्य विशेषता क्या है? तो यहाँ पे जो टेम्परेचर तेजी से डिक्रीज होगा तो राइट आंसर हो गया इस परत से गहराई के साथ तापमान में तेजी से परिवर्तन, रैपिड चेंज होने वाले होते हैं वो क्लाइन। क्लाइन का अर्थ ही होता है स्लोप, और एकदम जो गिरावट है तो वो ये दिख रही है, इसमें दिख रही है, तो राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल है, बरमुडा ट्रायंगल है या फिर डेविल ट्रायंगल है वो कहाँ है? तो वो है उत्तरी अटलांटिक महासागर में है। आप लोकेशन इसकी देख सकते हैं, गूगल करेंगे तो आसानी से मिल जाएगा, बहुत फेमस है बरमुडा ट्रायंगल। अगला सवाल है एक सौ चालीसवां, ज्वार भाटा की उत्पत्ति के स्थैतिक तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो जो ज्वार भाटा की जो थ्योरियाँ हैं, भले ही आप लाप्लास की थ्योरी हो, भले ही न्यूटन की थ्योरी हो, भले ही हैरिस की थ्योरी हो और वेवेल की थ्योरी हो, चारों थ्योरियाँ आपको याद होनी चाहिए। तो आर ए हैरिस की है वो स्टेशनरी वेव थ्योरी है और वेवेल की है प्रोग्रेसिव वेव थ्योरी है। तो राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल है, वर्तमान में वायुमंडलीय समस्त गैसीय संगठन का कितना प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण है? तो वर्तमान की बात करें तो जीरो पॉइंट जीरो तीन नौ के आसपास है अभी जो लेटेस्ट आंकड़े हैं उनके अनुसार, पर जीरो पॉइंट जीरो तीन अब आप पढ़ते हो तो लगभग राइट आंसर ये हो गया C zero point zero three two percentage. अगला सवाल है, मानव पर्यावरण संबंधों के किस उपागम में मानव को प्रकृति एवं अन्य सभी जीवों से श्रेष्ठ माना गया? तो डिटर्मिनिज्म अप्रोच थी, उसमें पर्यावरण श्रेष्ठ थी और मानव श्रेष्ठ को मान लिया इन्होंने, संभववादियों ने, जो फ्रांसीसी स्कूल है पॉसिबिलिस्टिक अप्रोच ने। ये भी थॉट का सवाल है, बहुत सिंपल सवाल है, राइट आंसर हो गया सी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस हरित गृह प्रभाव को बढ़ाने के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो कार्बन डाइऑक्साइड हुई, भले मीथेन हुई, एन टू ओ हुई, ये तीनों ग्रीन हाउस गैसें हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट को बढ़ाती है और राइट आंसर हो गया डी टू एन ओ।
अगला सवाल है, कौन सी परिकल्पना ओजोन क्षरण से संबंधित नहीं है? तो अगर भले ही सुनी हुई नहीं हो तो भी इसको आप आसानी से कॉमन सेंस से सॉल्व कर सकते थे, जैसे नाइट्रोजन ऑक्साइड परिकल्पना, ध्रुवीय समताप मंडलीय मेघ परिकल्पना, अंतरतारक धूल परिकल्पना। जो इंटरस्टेलर डस्ट हाइपोथेसिस है, ये जो ब्रह्मांड की उत्पत्ति या सौर मंडल की उत्पत्ति के संबंधित, सौर मंडल की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत है, और इस शायद ओटो सिम्ट का है वो इंटरस्टेलर डस्ट हाइपोथेसिस। तो ये तो उससे हो गया सोलर मंडल का, उससे ओजोन का क्या लेना देना। और सल्फेट हाइपोथेसिस, तो सल्फेट हाइपोथेसिस और पोलर स्ट्रेटोस्फेयर और नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये तीनों के तीनों ओजोन डिप्लेशन, ओजोन क्षरण से संबंधित सिद्धांत है। नाइट्रोजन ऑक्साइड है वो भी क्या करती है, ओजोन क्षरण करती है। ध्रुवीय समतापीय मंडल मेघ वाला जो कॉन्सेप्ट है वो भी ओजोन क्षरण को जो हम उसको समझते हैं तो उसमें मदद करता है। सल्फेट हाइपोथेसिस भी इसी से रिलेटेड है। काफ़ी टफ सवाल था पर थोड़ा कॉमन सेंस से इसको कर सकते थे, एक ऑप्शन ऐसा दे दिया जिससे हम सॉल्व कर सकते थे। अगला सवाल है एक सौ पैंतालीसवां, इसमें क्या है, चार एक्ट दिए गए हैं, चार एक्ट को मिलाना था। पहला है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, पर्यावरणीय सुरक्षा अधिनियम, जो कि आया था उन्नीस सौ छियासी को, तो पहले का हो गया उन्नीस सौ छियासी। दूसरा है नेशनल एनवायरमेंटल ट्रिब्यूनल अधिनियम, ये आया था उन्नीस सौ पंचानवे में, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, पर जैव विविधता अधिनियम है वो आया था 2002 में। जैव विविधता अधिनियम और पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम ये बहुत सिंपल थे, इनसे आपका ये पहला और चौथे से आपका सॉल्व हो जाता। चौथा है पब्लिक लाइबिलिटी इंश्योरेंस अधिनियम, तो ये आया था उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो इस तरीके से चारों के चार आप आसानी से मैच कर सकते थे। सिंपल पर्यावरणीय Geography का, एनवायरमेंटल Geography का सवाल था। अब है निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नगरीय उष्मा द्वीप को ही नहीं है। अब urban heat island, urban heat island होता है क्या? अर्बन हीट आइलैंड होता है जो, जो ये कंक्रीट के जंगल बना रखे हैं, यानी कि शहर बना रखे हैं, इन शहरों में क्या होता है, डामर की सड़कें, कंक्रीट की बिल्डिंगें, ये सारी की सारी क्या करती है, उष्मा का अवशोषण करती है और उष्मा का अवशोषण करती है। ऊपर से हम क्या एयर कंडीशनर वगैरह चलाते हैं, इससे भी टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है। तो आसपास के इलाकों से ये बहुत गर्म स्थान होते हैं। इस तरीके से जो समुद्र में कोई आइलैंड होता है ना, वैसे ही ये धरती पे एक तरह से हीट के आइलैंड बना रखे। अब हीट के आइलैंड में क्या होगा, हीट के आइलैंड में होगा गर्म। तो स्थानीय संवहनीय पवन संचार, लोकल कॉन्वेक्टिव विंड फ्लो होता है, बिल्कुल होता है। हाइट 300 मीटर, ये बहुत ही इरिलेवेंट है, हाइट का कोई लेना देना नहीं है इससे। शहर भले ऊपर हो नीचे हो, शहर आसपास के एरिया से गर्म होगा। ये एकदम अगर किसी के कॉमन सेंस लगाया तो ये इसको आसानी से पकड़ लेता है। तो अर्बन हीट आइलैंड पता हो तो, नहीं पता है तो नहीं पता। और तीसरा ऑप्शन है केंद्रीय भाग में तापमान अधिक होना, और सिटी का सेंटर पॉइंट होगा वो और ज़्यादा गर्म होगा। और चौथा पॉइंट है रात्रि के समय नगरों में गर्म पवनों का प्रवाह। दिन में जितना टेम्परेचर डिफरेंस नहीं होता है ना, उतना होता है रात में। रात में और ज़्यादा गर्म होती है सिटी बजाय आसपास के इलाकों से। सर्दियों में भी सिटी गर्म होगी बजाय गर्मियों से, तो ये डिफरेंस है वो ज़्यादा होता है। आ, तो वार्म एयर का फ्लो होता है सिटी में आ, रात में।
तो राइट आंसर हो गया एक सौ छियालीसवें में बी। ये मतलब कुछ लोग कहेंगे कि भाई हाइट तीन सौ तीन सौ मीटर का कोई लेना देना नहीं। अगर आपने urban heat light and land surface temperature पढ़े हैं, बहुत मतलब रिमोट सेंसिंग कॉमनली आजकल बहुत सारी रिसर्च हो रही है इस पर। अगला सवाल है एक सौ सैंतालीसवें में इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग किसने किया था? ए जी टेंसले ने किया था। और कब किया था? तो 1935 1935 में किया था। बहुत कॉमन सवाल है, पर सन पूछा है तो साथ में कोई भी कॉन्सेप्ट आ रहा है तो उसके सन भी आपको याद करने हैं। अब ये थोड़ा सा जो सवाल है, किस पारिस्थितिकी पिरामिड में उल्टा पिरामिड बनता है? अब उल्टा पिरामिड पहला है number pyramid of forest ecology. Forest ecology में नंबर पिरामिड उल्टा नहीं बनता, पौधे ज़्यादा होंगे, फिर पौधों से प्राथमिक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता देखोगे फॉरेस्ट वाले तो भाई शेर और टाइगर कितने होंगे? बहुत कम होंगे। दूसरा है बायोमास पिरामिड का। बायोमास पिरामिड है, अब बायोमास पिरामिड उल्टा भी बनता है और सीधा भी बनता है, तो इस हिसाब से ये राइट आंसर हो गया बायोमास पिरामिड। अब जलीय जो तंत्र होता है, कोई तालाब का तंत्र हुआ, तो उसमें क्या बड़ी मछलियों का जो बायोमास है ना वो ज़्यादा होता है, छोटी मछलियों का और उनका कम होता है, तो उल्टा बनता है। पर बाकी वाला जो बायोमास का पिरामिड होगा, जैसे कि जंगल का पिरामिड, जंगल के पिरामिड में क्या है कि शेर का और टाइगर का बायोमास कितना होगा? बहुत कम। पौधों का कितना होगा? बहुत सारा। तो ये दोनों बनते हैं, तो इस हिसाब से ये हो सकता है, थोड़ा कॉमन सेंस लगाएं तो। एनर्जी का पिरामिड हमेशा सीधा बनता है, एनर्जी हमेशा एक चरण से दूसरे में जाती है, तो लिंडमान के रूल के हिसाब से टेन परसेंट ही रह जाती है, सौ थी तो दस, दस थी तो एक, ऐसे दस परसेंट ही रह जाती है। और अगला सवाल है घास पारिस्थितिकी की संख्या में, संख्या का पिरामिड, घास में भी जो घास पारिस्थितिकी का पिरामिड होगा उसमें भी क्या होगा, उसमें भी जो ये बनेगा वो सीधा बनेगा, तो इस हिसाब से बी हो गया। अगला सवाल है आहार और ऊर्जा का स्थानांतरण एवं संचार एक पोषक स्तर से अन्य पोषण स्तर में क्रमबद्ध रूप से संपन्न होने को कहा जाता है। अगर इसके पोषण स्तर ही लिखा हुआ है तो पोषण स्तर को पोषण स्तर तो कह नहीं सकते, ट्रॉफिक लेवल ये अपने आप में ही ट्रॉफिक लेवल उधर भी लिखा है, वापस इधर लिखा है, तो इसको कहलाता है फूड चेन। अब एक स्तर से दूसरे स्तर में होता है उसको बोलते हैं फूड चेन, और ज़्यादा इन फूड चेनों का जब जाल बन जाता है तो उसको बोलते हैं खाद्य जाल। तो राइट आंसर हो गया। बस एक जस्ट हल्का सा आप इसको थोड़ा सा ध्यान से देखते तो फूड चेन आसानी से हो हो जाता, थोड़ा सा घुमा फिरा के दिया है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक भूमि के अवनमन के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो भूमि के अवनमन के लिए माइनिंग से भी क्या है, भूमि का अवनमन होता है, लैंड का डिग्रेडेशन होता है, कंस्ट्रक्शन से भी होता है, वाइड स्प्रेड डिफॉरेस्टेशन से भी होता है, एयर पोल्यूशन से नहीं होता। इस प्रकार हमने जो बचे हुए पचास सवाल थे वो पूरे कर लिए, और एमपी सेट का जो हमारा ये पेपर है ये एकदम अच्छे से सॉल्व कर दिया है। लगभग सौ के सौ सवाल है वो एकदम ऑथेंटिक सोर्स से लिए गए हैं। किसी को कोई सोर्स नहीं मिल रहा है तो आप कमेंट कर लेना, मैं आपको बता दूंगा कि भाई ये यहाँ से लिया गया है। इसके साथ ही जिनका एमपी सेट का जो जो मैंने सवालों के उत्तर बताए उनसे अगर अगर सेवेंटी परसेंट से ऊपर मेरे को फर्स्ट पेपर का भी मैंने देखा नहीं है तो अगर फर्स्ट पेपर कोई मुझे टेलीग्राम चैनल पे भेजता है ask to Vijay learn to Vijay में जाओगे आस्क टू विजय तो उसमें भेजता है तो मैं देख के बता सकता हूँ कि इसकी कट ऑफ कितनी रहेगी। क्योंकि वो अगर सरल आया है तो कट ऑफ थोड़ी ऊंची रहेगी, वो ज़्यादा कठिन आया है तो कट ऑफ ऑब्वियसली कम रहेगी। और कितने लोग बैठे हैं उस पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि जो छः परसेंट लेना होता है जितने बैठते हैं उसके, तो उस हिसाब से जो कट ऑफ रहेगी। पर फिर भी पेपर काफ़ी अच्छा था तो कट ऑफ थोड़ी सी कम रहेगी। तो इस प्रकार ये नेट का पेपर सॉल्व हो गया। अब हाँ आने वाले समय में एमपी जो असिस्टेंट प्रोफेसर की Geography की जो टेस्ट सीरीज है वो जल्द ही लेके आ रहे हैं और इसको हम एक शेड्यूल के साथ लॉन्च कर रहे हैं। अगले मंथ ही इसको लॉन्च कर रहे हैं, तो आप उसमें जुड़ सकते हैं। और हमारे जो वीडियोज है, सॉल्यूशन है, वो हमारे चैनल के माध्यम से आप देख सकते हैं। और हमारा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन दबाएं ताकि आपको जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसके नोटिफिकेशन समय पे मिल सके। टेलीग्राम चैनल पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। और बने रहिए। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में दीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you, thank you very much.